परिवर्तन देखें वारे मानव तेरा सभाव पहले शादियों में घर की ओरते खाना बनाती थी और नाचने वाली बाहर से आती थी अब खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं और घर की ओरते नाचती हैं पहले लोग घर के दरवाजे पर एक आदमी तेनाद करते थे ताकि कोई कुटा घर में ने गुश जाए आजकल घर के दरवाजे पर कुटा तेनाद करते हैं ताकि कोई आदमी घर में ने गुश जाए पहले आदमी खाना घर में खाता था और लेटिन घर के बाहर करने जाता था अब खाना बाहर खाता है और लेटिन घर में आके करता है पहले आदमी साइंकिल चलाता था और गरीब समझा जाता था अब आदमी कार से जिम जाता है साइंकिल चलाने के लिए चारों महत्वकूंड बदलाव हैं वारे मानव तेरा सभाव लास को हाथ लगाता है तो नहाता है पर बेजवान जीव को मार के खाता है यह मंदिर मस्जिद भी क्या गजब की जगए दोस्तों जहां गरीब बाहर और अमीर अंदर भीक मांगता है विच्चित दुनिया का कठोर सकते हैं बारात में दुले सबसे पीछे और दुनिया आगे चलती है मयत में जनाजा आगे और दुनिया पीछे चलती है यानि दुनिया खुसी में आगे और दुख में पीछे हो जाती है गजब तेरी दुनिया का गजब तेरा खेल मुम्बती जला कर मुर्दों को याद करना और मुम्बती बुजा कर जनन दिन मनाना वहर ए दुनिया लाइन छोटी है पर मतलब बहुत बड़ा है उम्र बर उठाया बोज उस कीलने उम्र बर उठाया बोज उसकील ने और लोग तारीफ तस्वीर की करते रहे पाइल हजारों रुपे में आती है पर पेरों में पहनी जाती है बिंदी एक रुपे में आती है मगर माथे पर सजाई जाती है इसलिए किमत माइने नहीं रखती उसका करते माइने रखता है एक किताब घर में पड़ी गीता और कुरान आपस में कभी नहीं लड़ते और जो उनके लिए लड़ते हैं वो कभी उनको नहीं पड़ते नमक की तरह कड़वा ग्यान देने वाला ही सचा मित्र होता है मिठी बात करने वाले तो चापलूस भी होते है इतियास गवा है कि आज तक कभी नमक में किड़े नहीं पड़े और मिठाई में तो अक्सर किड़े पड़े जाया करते हैं अच्छे मार्क पर कोई वेक्ती नहीं जाता पर बुरे मार्क पर सबी जाते हैं इसलिए दारू बेशने वाला कहीं नहीं जाता पर दूद बेशने वालों को घर गर गली गली कोने जाना पड़ता है दूद वाले से बार बार पूछा जाता है कि पानी तो नहीं डाला पर दारू में खुद हातों से पानी मिला कर पिते हैं और अन्ट में बहुत खूब सुरत पंक्ती इन्सान की समझ सिर्फ इतनी है कि उसे जानवर कहो तो नाराज हो जाता है और शेर को तो खुश हो जाता है जबकि शेर भी जानवरी का ही नाम है सिर्व अपने तक ही सिमित ने करें शेर जरूर करें दोस्तों अपने फ्रेंड्स को भी